नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एंड गाइस, आज हम बात करने वाले हैं HP TGT COMMISSION की। एंड थोड़ा सा जानेंगे उसके एडमिट कार्ड के बारे में कि जो एडमिट कार्ड है वो कब तक अपलोड होते होंगे साइट के ऊपर, क्योंकि काफ़ी लोग इंतज़ार कर रहे हैं। एंड गाइस, जितना भी हम करवा सकते थे अपने चैनल के ऊपर, हमने हर एक टॉपिक को इसके ऊपर कवर कर लिया है। तो I hope कि आपकी तैयारी जो है अच्छे से चल रही होगी। एंड हमने तकरीबन जितने भी साइकोलॉजी हो गई, टीचिंग एप्टीट्यूड हो गया, फिर आपके पास नेशनल कमीशन हो गया, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इन सभी को एच पी जी के को भी हमने पूरी तरह से यहाँ पे कवर किया है। तो अब कोई भी टॉपिक यहाँ पे नहीं बचता है जो कि अब हम करवा सकते हैं। एंड इसीलिए अब आपको कोई भी वीडियो आजकल नहीं मिल रही है देखने के लिए, कुछ पर्सनल प्रॉब्लम भी है। सो, आज का जो हमारा टॉपिक है स्पेशली वो है HP TGT COMMISSION की जो एडमिट कार्ड है वो कब तक अपलोड होंगे। ओके, तो जैसे कि आपको पता है कि जो H P S S C है तो उसकी एक पॉलिसी है कि जब भी आपका एग्ज़ाम आना होता है, जैसे आपको पता है कि थर्टी को आपके एग्ज़ाम है एंड जो Arts का है वो थर्टीन को है। ओके, जो नेक्स्ट मंथ है। तो जो थर्टी वाले एग्ज़ाम है आपके पास, उसकी जो एडमिट कार्ड है तकरीबन आपको तीन या चार दिन पहले जो है साइट के ऊपर डालेंगे। It mean अगर तीस को आपके पास जो पेपर है तो आपका जो आप एडमिट कार्ड आएगा वो तकरीबन पच्चीस के आसपास जो है आएगा। यानी एक वीक आप मान के चलिए कि पच्चीस के आसपास, पच्चीस से लेकर या twenty four, twenty five and twenty six तक इन डेट्स को जो है आपका एडमिट कार्ड जो है आ जाएगा। एंड जिनका पेपर थर्टीन को है तो थर्टीन वालों का एडमिट कार्ड तकरीबन उनका टेन तक आ जाएगा, फाइव टू टेन के बीच में। यानी आप एक वीक मान के चलिए, स्पेशली चार या पाँच दिन पहले जो है वो एडमिट कार्ड को अपलोड करते हैं। तो आप घबराइए नहीं, क्योंकि कुछ स्टूडेंट होते हैं कि जो सोचेंगे कि मेरा एडमिट कार्ड नहीं आ रहा है, हो सकता है मेरा फॉर्म गलत फिल हुआ हो या मैंने कुछ गलत इन्फॉर्मेशन वहाँ पे डाल दी हो। तो गाइस ऐसी कोई बात नहीं है, जो इनकी पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग जो एडमिट कार्ड है वो चार पाँच दिन पहले ही अपलोड होते हैं। ओके, तो तकरीबन ट्वेंटी फाइव को आपको मेडिकल एंड Non medical का जो है एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। एंड उसके बाद जो है थर्टीन वाला तो आपको वो सात या आठ तारीख के आसपास जो है एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। एंड गाइस सभी को all the best and comment करके ज़रूर बताइए कि आपकी तैयारी जो है किस तरह से चली हुई है। ओके, एंड uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू। एंड uh, अगर आप चाहते हैं कि किसी टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए सो आप हमें यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं कि इस टॉपिक के ऊपर वीडियोस बनाइए। अदरवाइज़ जिस तरह से सिस्टम चला हुआ है उसी तरह से चला रहेगा। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.